वेल्कम बैग एब्रिवेन वेल्कम टूदा क्लाश टेस्ट नंबर 59 एं फुर यूपीस सी प्रिलिम्स 2019 एक्जामिनेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस लखना फुर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरू करते ना जी एस पेपरवन की टेस्ट सीरीज चलिया है प्लेलिस्ट का जो लिंक है वीडियो के नीचे डेस्क्रिप्शन में चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट इंपोर्टेंट है सारी वीडियो यह आज की कोश्चन नमबर बन है हिम तेंदुआ जिसको बोलते हैं स्नो लेपड के संदर में निम्लिक लिकत्नों पर विचार कीजिए यह एक विडाल पर जाती है जो मध्धेसिया में रहती है यह भारत के पडोसी देसों जैसे पाकिस्तान अफगानिस्तान नैपाल भूटान चीन और म्यामार में भी पाया जाता है यह आयू सीयन की लाल सूची में गंभी रूप से संकट ग्रस्त मतलब क्रिटिकली इंडेंजर्ड है तो देखिए यह बिडाल पर जाती है मध्धेसया में पाई जाती है करेक्ट स्टेटमेंट है भारत के पडोसी देश पाकिस्तान अफ नेपाल भूटान चीन और मैमार में भी यह पाया जाता है यह क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं है देखिए गंभी रूप से संकट ग्रस्त नहीं है यह एक हाली इंडेंजर्ड है तो कौन सा कथन सही हो जाएगा के बल पहला और दूसरा तो देखे हिम तेंदुआ एक बड़ाल पर जाती है जो मद देशिया में रहती है और यह भारत के पडोसी देश जैसे पाकिस्तान अफगानिस्तान नेपाल भूटान चीन और मैमार में भी पाया जाता है इसके अलाबा यह कजाकिस्तान में भी मिलेगा आपको किर्गिस्त नहीं है तो मतलब संकट गरस्त है यह गंभी रूप से संकट गरस्त नहीं है इसका आवास हिमाले और उसके आसपास के छेत्र हैं किसका इनमें से किसी का यह नैपाल का यह की राश्ट पक्षी है यह उत्त्राखंड का राज्य पक्षी है और दोहार साथ तक यह हिमाचल प परदेश की एंडे देने की अबधि अपरेल से अगस्त माह के बीच होती है। कि नेपाल का तो यह राष्ट्र पक्षी है भारत के पड़ोसी देश कि चलिए को सब्सक्राइब थ्री देखते हैं कि निम्लेखित प्रजातियों पर विचार कीजिए देखिए पहला है इनको इंग्लिस में पड़ो ग्रेट इंडियन वस्टर्ड इंडियन वल्चर रेड हैडेड वल्चर हिमालियन वॉल्फ और हिमालियन ताहर भारत में पाई जाने वाली उपरोक्त परजातियों में से कौन गंभी रूप से संकट गरस्त है मतलब critically indentured हैं देखिए most important हैं जितने भी animals हैं UPSC के फेबरेट हैं और बहुत पूछे जाते हैं चलिए पताईए इसका answer देखिए तक great Indian वस्टर्ड critically indentured है Indian वल्चर भी critically indentured है red headed वल्चर भी critically indentured है हिमालियन वॉल्फ भी critically indentured है लेकिन हिमालियन ताहर पढ़ा चुका हूँ पहले यह critically indentured नहीं है यह केवल indentured है तो पांचमा कार्ट दो जिस जिसमें पांच नूमबर ऑप्सन है उसको हटा दो तो यह तो हो नहीं सकता और अब पहले तो चारो के चारो जो है वो critically indentured हैं CR है और red headed vulture मतलब लाल, सरवाला, गित, हिमालियन वॉल्फ हिमाले का भीडिया और हिमालियन ताहर तो दो तीन वार से question कराई रहे हैं पता ही होगा दिखा भी दी होगी image में कैसी है तो देखिए गंभी रूप से संकत करस्त मतलब critically indentured हैं The Great Indian Wustard, Indian Vulture, Red Headed Vulture और हिमालियन वॉल्फ critically indentured नहीं है केवल indentured है हिमालियन ताहर question number 4 देखते हैं भारत में पाई जाने वाली निम्रिक परजातियों में से कौन? IUCN की सूची में indentured हैं केवल indentured है, critical indentured हैं मतलब संकत करस्त हैं बस Red Panda, Olive Riddley Turtles, Blue Whale, धोल, Lion Tilled Macaak और Indian Elephant लाल पंडा, Olive Riddley कचुए, नीली वहल और धोल और लाल से सिंग पुछी मकाक बानर और इंडियन भारतियाहा थी नीचे दिये गए कूट का प्रियोकर सही उत्तर चुनिए तो देखें अगर पिछला टेस्ट किसी ने अच्छे से लगाया होगा तो इस प्रश्न को कर ले जाएगा देखें, Olive Riddley Turtles जो हैं, वो Vulnerable हैं मतलब indentured से जो पहले आता है, वो हैं Vulnerable तो इसको हटा दो देखें, जिस इसमें 2 होगा उसको कर दो, Eliminate कर दो तो आंसर निकली आना है तो आंसर हो जाएगा डी, Red Panda Indensured है, Blue Whale Indensured है, ढोल भी Indensured है, Lion Tilded Macaak Indensured है, Indian Elephant भी Indensured है इसके साथ साथ नेलगी ताहर भी Indensured है, तो एक, तीन, चार, पांच और छे तो ये हैं देखिए, Olive Riddley Turtle, Olive Riddley कच्छुआ ये देखिए, ये List आपको याद रखनी है, सबसे पहले आता Least Concern, उसके बाद NT, फिर Vulnerable, फिर EN, मतलब Indensured, फिर CR, critically Indensured, अंत में आता है Extend ये बढ़ते हुए करम में और इसको घटते हुए करम में दोनों से याद रखिए, क्योंकि UPSC इस तरह के प्रश्ण पूछ लेती है, तो ये Vulnerable है, Olive Riddley कच्छुआ अगला प्रश्ण है, यदि आप हिमाले और उसके आप आसपास के छेत्रों का प्रहमन करें तो आपको निमलिखित में से जीवों की कौन सी परजातियां बहां देखने को मिलेंगी Domestic याक, भारल, Clouded Leopard, Alpine Mask Deer, इनको अंग्रेजी में पढ़ो इनके नाम तो Domestic याक, मतलब बहां का इस्थाई याक, भारल, Clouded Leopard, और Alpine Mask Deer तो देखिए, ये सारी की सारी जो परजातियां हैं, Domestic याक हो गया, भारल हो गया, Clouded Leopard हो गया, और Alpine Mask Deer ये सारी की सारी हिमाले छेतर में पाई जाती हैं, अगर आप वहां उनका प्रहमण करोगे तो, 1, 2, 3, 4, अंसर हो जागा असका तो देखिए, ये यदि आप हिमाले और उसके आसपास के छेतरों की यात्तरा करोगे, तो आपको निमलेखिए, सभी परजातियां बहां देखने को मिलेगी, ये है, Clouded, ये है, Domestic याक, ये है, Alpine Mask Deer, ये है, Clouded Leopard, और ये है, भारल, क्या है, भारल उसकी तरह होता, निलग तो सारे के सारे यहाँ पर, ये माले चेतर में, उसके आसपास के छेतर में देखने को मिलेंगे, तो UPSC के फेवरिट है, Question No.6 है, ये है, मध्यम आकार का समुद्री इस्थंधारी प्राणी है, जो बिस्व के कई भागों में समुद्री तटिये चेतरों में, चेतरों के जल प्रेजन की गती धीमी है, और इसकी संख्या धीरे-धीरे बढ़ती है, इन कारणों से इनका संरक्षन आवश्यक हो गया है, और एक असुरक्षित जाती यह घोसित कर दिया गया है, कई इस्थानों पर इन्हें सुरक्षित रखने के लिए प्रयास किये जा रहे हैं, इस जाती बची है, इस कुल में था एक स्लेटर, स्लेटर समुद्री गाय थी, स्लेटर समुद्री गाय, स्लेटर सी ओफ काव, स्लेटर सी काव, नामक एक अन्य जाती भी थी, लेकिन उसका इतना सिकार करा गया कि वह अठारवी सताब्दी में ही लुप्त हो गई, यह कौन है, पताइए किसकी बात हो रही है खराई उंट ब्लू वेल भारतिय गोह या डुगोंग देखे पूरा परिछेद को पढ़ने के बाद यह निश्कर्स निकाला जा सकता है कि यह डुगोंग की बात हो रही है क्योंकि इसकी एक और प्रजाती जो बिलुप्त होगे अठारविश समुद्री गाए इसको भी समुद्री गाए बोलते हैं उसको स्लेटर सीकाव बोलते थी और यह जिसका जीवनकाल कम से कम सत्तर वर्सों तक जीती है यह इंपोर्टेंट है इस पूरे परिष्चेद को अच्छे सा पढ़ लीजिए यही इसका एक्स्प्रेनेशन है यही इस सोरी चलिए एगला प्रेशन देखते हैं खराई उंट खराई कैमल के संदर में नेमरिकल कत्मा पर विचार कीजिए यह रन ऑफ कच गुजरात में पाया जाता है यह खारे बगानी में पाया जाने वाला जीव है यह प्रकरती में मानसारी होता है अध्या पालतू नहीं बन करक्त है भारे ङाय कर्यक्त है यह परकृती में ख़ैंड के माносहारी नहीं हुता है सारे उंटों की त IPS होता है तो यह गलत है और इसका यह सेकेंड इसस्तेट्मेंट भी के आबादी के दवरा खराइ के मअले खराइया उट रन अव कचё के गुजरात में पाया जाता है खकरए पानी का जीव है प्रकृतीमे सकाहरी होता है और गुजरात के कच इस थानी लोकोचारा इसको पालतों बनागर वह पालता है चलिए अगला प्रश्ण है देखे असम के इन नेसनल पार्कों को पूरब से पस्चिम की और सजाना है एस टू वेस्ट आपको रखना है पर एक्जामपल यह देखे एस वेस्ट और यह नौर्ट साउथ चलो नौर्ट साउथ को छोड़ दो आपको इधर से इधर सजाना है इ दो से तीन सेकिंड का टाइम है जल्दी से तो देखे सबसे पहले आएगा इनमें से इस्ट टू वेस्ट लेना है ना इतनी बार मैंने एक्जाम में जो भी टेस्ट पहले लिए होंगे उसमें बोलाओगा देखे इस्ट और मोस्ट वदाया था सबसे पहले पूरवत्तर जो है नैसनल पार्क असमगा वो कौन सा इतनी बार नाम लिया होगा पचासो टेस्ट में कम से कम उसका नाम है डिबरू शेक होगा तो देखे सबसे पहले डिबरू शेक होगा सबसे इस्ट में अब कांजी रंगा मानस सी ओ डी को तो हटा दो अब डिबरू श लैंब तो जो हमारा अंसर हो जागा डिबरू शेक होगा कांजी रंग और अरंग और मानस एगरेक्ट हो जागा इस चलिए मैप मैं दख लीजिये इसको ऑड़ी आपका हजम फ्हेला हूए यहां तक यह चीन की सी मिदर सर्थ सुरू हजाती है यहां अग सब से इस्टन पस्चिम में बिल्कुल है इतर की तरफ मानस नेसल पार्क इंपोर्टेंट है UPSC इस तरह के प्रेशन कर लेती है क्योंकि सीधा सीधा अगर पूछ लेगी असम कहा परे कांजी रंगा कहा परे गाफी सिंपल हो जाएगा तो अब और टफ करने के लिए उसको पूछेगी पस्चिम से उरप की और या पूरप से पस्चिम की और आठा प्रशने असम के हो गया है तो नमा प्रशने चलिए इसकंद पुराण में इसे त्री रिशी सरोबर भी कहते हैं या कहा जाता है यह भी कहा जाता है कि जब अत्री पुलत्स और पुलह रिशी को कहीं पानी नहीं मिला तो उन्होंने एक गड़ा खोदा और मानसरोबर जील से पानी लाकर इसमें भर दिया इस जील के बारे में कहा जाता है कि यहां डुपकी लगा लेने से उतना ही पुन्ने मिलता है जितना मांसरोभा नदी में नाहने से मिलता है यह जील 64 सक्ती पीठों में से एक है इंपोर्टेंट होने वाली है काफी इस सुन्दर जील में नोकायान का आनंद लेने के लिए लाखो देशी विदेशी परेटक यहां आते हैं जील के पानी में आसपास के पहाडों का प्रतविंब दिखाई पड़ता है रात के समय जब चारो और वल्बो की रोसनी होती है तब तो इसकी सुन्दरता और भी बढ़ जाती है जील के उत्री किनारे को मली ताल और दक्षणी किनारे को तली ताल कहते हैं उपर्युक्त परिछेद किसका बढ़न करता है अगर आपको यहां से लेकर यहां तक कुछ भी समझ में नहीं आया तो यह तली ताल और मली ताल का नाम सुनके साथ आपको कुछ यहाद आ जाए तो बताईए इस परिछेद में किसका बढ़न हो रहा है सेसनाग जील, चिलका जील, नैनी जील या नागिन जील तो देखे इसका correct answer हो जाएगा नैनी जील की बात यहां पर हो रही है तली ताल, मली ताल, भीम ताल, सारी ताल उदर की तरह भी है सेसनाग जील, जब्मू कस्मीर में है चिलका जील, उडिसा में, नागिन जील भी जब्मू कश्मीर में है तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा नैनी जील तो देखिए नैनी जील ये नैनी ताल डिस्टिक में है जो उत्रा खंड मेस्तित है इस तरह से दिखाए देती है काफी अच्छी और रात में यहां पर जो दिखिए जब लाइटिंग होती है तो यह इसका जो रिफ्लेक्सन है यहां पड़ता तो और सुन्दर यह दिखाए देती है चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं निमलेखे दिगुमों में से कौन सा सही सुमेलित है कोलेरू आंधर प्रदेश जील है यह और नल सरोबर हेमाचल प्रदेश रेणू का गुजरात नीचे देगे कूट का प्रियोग करके सही उत्तर चुनिए तो इनमें कौन-कौन सही सु करेक्ट हो जागा यूपीएसी कोस्टन कर चुकी है रेणू का तो देखे तो यह भी नहीं हो सकता यह भी नहीं हो सकता यह भी नहीं हो सकता के बलेक्ट हो जाएगा यसमें तो देखे कोलेरू जो जो आंधर प्रदेश में है और नल सरोबर गुजरात में रेणू का रखा उसको विजिट कर लो थैंक्स पो वाचिंग थैंक्यू